प्यारे बच्चियों सत श्रीकार मैं केरंदीब कौर आज जा पाजमात नौमी दी पाठ पुस्तिक पंजाबी विर्सा विचों लोक कहानियां विचों परी कथा अनाराशायजादी पढ़न जा रहे हैं अनाराशायजादी पढ़न तो पहला अपा जान देंआँ दोगलना लोक कहानियां बारी लोक कहानियां किसे भी सब्याचार दार्पन हुन दिगाा हान इस माज दी वभारिक जीवन शैली दा महताब पूरन हिसा हुन दिगाा हान इनना वेच मनरंजन दे नालनार कहानी रासदा वी मुखलचन होंदा है कहानी रासदा मुखलचन होंदा है ता वक्ता ते सरूते दा वेच वी गूड़ा सबंद होंदा है वक्ता कौन होंदा है? हुन तुसी पुछोंगे बच्चेो वक्ता हुंद है कहानी सनौन वाला, सरोत्ता जो कहानी सुन्द है, हुंगारा भी इना कहानियां दा हिस्सा है, हुंगारा की हुंद है, हाजरी लौनी, किस दवारा? सरोत्ते दवारा, जदो वक्ता कहानी सनौन दा है, ता सरोत्ते दी हाजरी हुंगारे दे रूप विच लग जा रहे हैं इस दे पातर है जेड़े अपनी किसे चीज दी तलाश वेच ओखे पैंडेते हैं कर दे हां ते मुश्कला नूँ तन मन ते हंड़ा हों दे हां फिर कोई ऐसा मौका मेल बंदा है जिसनाल वो अपनी मक्सद वेच काम्याब हो जान दे हां जेड़े यदा पातर हु मैसूस कर दे हां किसे वी पाशा ते सब्याचार दा अनमोल खजाना हन परीक थामा हने पाशा वेच परीक थामा दी रचना होई है पंजाबी वेच वी अनेक परीक थामा दी रचना होई है यस वीचों असी अपने सब्याचार दी खुश्बू अनुपब कर सक दे हां अपनू दखाई दिन्दा है ए थोड़ा बोता अंतर हों दे बावजूत भी कहानी दा उदेश, टीचा ते मनोरत एकी ही रेंदा है परीक थाओं दा बरतांत, लंबे बरतांत वालियां भी हन ते लगू परीक थामा भी हन आओ उन्ना विच्चों आपां एक परीक था अनाराशैजादी पढ़ दे हैं आओ मिलके पढ़िए अनाराशैजादी पुराने समेदी गल है एक र्यासत दे राजेदे कार सत पुत्राने जन्म लिया जादो नौजवान हो गये ता राजेदे मानवेच इच्छा जागी के कोई अजेहा कार परवार लभ्या जावे जेस दिंगा सत तीन्या होन राजेदे मानवेच बचार कार गया के अजेहा कर नाल उस दे पुत्तर ते नूहां प्यार नाल जीवन बसर कर नगे राजे ने अपने मानदी इच्छा पूरी कर लई ए जिम्मा खांदा नी ब्रह्मन नूम देता हाँजी जिम्मा देना जिम्मेदारी देना जिम्मेदारी देना बसर करना गुजारना हाँजी एक बोती प्राणे समेधी गाल राजे दे किन्ने पुत्तराने जान मले आसी दाजी दे कार साथ फिरोना दे मानवेच्च जेदो जवान होए ते राजे दे मानवेच्छ इच्छा की जागी के ना सत्ता दे लई एको ही कार्दिया साथ तिया व्याई आजान खांदानी ब्राह्मनु के उन्ना लई साथ लड़किया लभिया जान जो पैना होन राजे दा हुकम मन के प्रोहित अपने मकसद दी पूर्ती लई बहुत दूर तक पहुंच गया उसनु राद पैगी ओ विश्राम लई नगर दी तर्मशाला वेच रुक्या ता ओथे ही कोई हो र्यासत दा पंडत रुक्या होया सी आपसी गल बात होई ता पहले पंडत ने अपनी यात्रा दा मकसद दस्या दूर्जे पंडत दी अखा वेच चमक आ गई जाद उसने दस्या के मेरी र्यासत दे बाशा ने वी मैंनू सत राजकुमारिया लई इकको कार लब्बन दी जिम्मेदारी दित्ती है हुन जदों पंडत जस्या अपने मकसद दी पुर्टी ले प्रापती ली उदेश दी प्रापती ली तीच्चा जा उदेश उसनों राजी नहीं दित्ता होंद है उस दी पूर्ती ली पूर्ती प्राप्ती ली बहुत दूर तक पहुंच गया उसनू रात पैजन दी है फिर एक तर मिशालाच रूख दे है उथे एक होर पंडत रूख्या हुंदा है जदो ना चापस वेच गलबात हुंदी है जदो पंडत नू पुश्दे है ओ भी अपना मकसद दस्दा है कि किस तरह उसनू राजे ने अपनिया सत राजकुमारियां ली वारलबन ली पेजया है दोहां र्यास्ता दे पंडता नू राजकुमारियां ते राजकुमारां दी उमर वेच भी समानता मिली दोहां नू अपना मकसद पूरा हों दी अथा प्रसंता होई खुशी खुशी ओ आपने टिकाने लई विदा हो गई अथा बहुत जादा प्रसंता खुशी होना जोदो दोना र्यास्ता दे पंडता नू राजकुमारियां ते राजकुमारां दे उमर वेच वी समानता मिली ते फेरो नानू आपना जेडे उ मकसद लई आये सी ओ नानू पूरन हुंदा दिस्यात वो अपने अपने र्यास्ता बेच वापिस चलेगे जाद र्यास्ता दे राजयानू सूचना मिली ता ओनाने खुशी खुशी बच्यां दा रिष्टा तै कार लिया पंडता ने साहा बन के व्यादी मिती निश्चत कीती जाद व्यादा देन आया तां सब तो शोटा राजकुमार शादी तो इस करके इनकारी हो गया कि ओ तां हाले बहुत शोटा है ते ओ अपने लई मर्जी दी कन्या तलाश करेगा हुन पंडत अपनी रियास्तना दे राजानू मिल दे है ते उथे हो उना बारे गलबात कर दे ते राजानू भी एक दूजे दे देन नेड़े आया ता निष्चत कर देंदे मिती फिर जाद व्यादा देन नेड़े आया ता सब तो जेड़ा छोटा राजकुमार सीगा ओ मना कर देंदे क्यों मना कर देंदे केंदा मेरी तां हजे उमर चोटी है मैं चोटा हां इसलिए मैं अपनी मर्जी दिकंगना लड़की नाल, अपनी मर्जि दी लड़की नाल व्या करांगा। चोटे नू मनों दी बहुत कोशिश हो जहुँंआ, पर सब व्यार्थ कोशिचा हो रहेंगा पर किसे विच्पी सफलता नहीं मेल दी व्यार्थ जान देगा। आंत छे पुत्रां दा ही व्या संपन करना पया, पूरन करना पया, साथ छे यां दा ही सत्ना विच्चों शे यां दा ही व्या हो सकया जदो छे राजकुमारियां अपने सोरे परवार वेच आया, ताओ छोटे दी सुन्दरता वेह के बहुत खुश होया, उनना ने मता पकाया के किमे ना किमे आपन इसनू मना के छोटी पैन इसे देकार वसामा गिया, उनना ने हर रोज एक एक करके सुन्दर स्वादले पकवा परोस ने शुरू कार दिते, हों जदो छे राजकुमारियां व्या के ओंदिया, ताओ छोटे राजकुमार नू देख दिया, तो ताओ बोखोती ज्यादा सुन्दर सी, ताओ फिरो ना दे मान वेच आँदा है, कि आप आप दी शोटी पैन नू एसे नाल ही व्यामा गिया फिरो की कर दिया, उसनू प्रमोन ले, तरां-तरां दे पकवान बनाओ दिया ते उसनू प्रोस दिया है, बहाने नाल वारो वारी अपनी पैन दी सुन्दरता दा जिगर वी कीता, ते टाल दी उमर कार्न कुवारे रह जान दा, खदशा भी परगट ताया, जद शेमी राज कुमार दी रोटी वरजी, ते अनेकां तरां दे लोब लालच देखे, वी ओ राजकुमार नू अपनी पैन नाल व्या लई राजी ना कर सकी, ता ओ गुसे विच आके, राजकुमार नू तन्ना मार्दी है, के मैं वेखांगी, जद तू अनारांश है, जदी व्या के लिया चोटा राजकुमार अपनी परजाई दी चनोती सविकार कर लेंदा है, होन देखो बहने नाल वारो वारी की कर दिगें, राजकुमार दे सम्णे अपनी पैन दी सुन्दरता दी तरीफ कर दिगें, हार उसनू ड्रावा भी दिन दिगें, के ते टाल दी उमर तेरी उमर व्या कर देहां, अपनी पैनल व्या कर देखो पारो राजकुमार अपनी पैनल व्या कर देखों, घूँए कशे घ्रावा देखों में Аल मारें के तुम की राजकुमार अपना नाल! ज़दी व्याह के लिए आमेगा ता उसने उन्ना दिये चनवती सवीकार कर ली राज कुमार ने. राज कुमार अपनी मा तो अनारा दी सुन्दर्ता ते टिकाने बारे पुछदा है, ता मा जवाब दिन दी है के अनारा बारे सब सुनिया सनाईया गलाहान. इसलिए यो पागल ना बने पर राजकुमार अपनी हट ते काइम सी उसने अपनी मानू आख्या के जे इस कार वेच डूली आएगी ता सेफ सिर्फ अनारा दी वरना मैं मोड के इस महल वेच पैर नहीं पौना अपनी मां पुछ दै अनारा शेय जादी ना तकाना लेकिन उना दी मां की के जे अगर इसकार वेच डूली आएगी था अनारा दी आएगी नहीं ता मैं इस महल वेच कादम नहीं रखना राजकुमार कई दिन तूरदा गया तूरदा गया आन्त एक जंगल विच ले बाग विच जाके हरान हो गया कि उस दे सारे फोल लटैनिया मुर्जाये पए हन। कई दिंद तर्दा गया तर दाग्या फिर इक बाग सब्लेस व्रान रहां रहा जानी कि उस दे जड़े फोल लाते टैनना बागा दें ओ मर जायें परे है कंलाइ परे हैं मर जाये 5 खंढ физालिक्ि परे हैं कमलाईः पाये जान सुक जाना जादो आसे पाशे तयान मार्दा है ताँ उसे दी नजर एक्चुगी ते पैंदी है जिथे सादू समाद्थी च लीन नजर ओंदा है ए बाग उस सादू नही जादो समाद constitu लोगल चलाजान्दा तागी मीन ना पर्त दा जेस करके ए बाग सुक जान्दा राजकुमार ने साधू दी समाध्धी पंकर्ण दी था बाग दी सेवा करनी ठीक छमजी उसने नदी तो पानी ल्याल्या के बुट्यानू पाया ते बाग हरया परया हो गया जआद सादु दी समाद्धी खुली था बाग्दी रौन के वेक के हरान हो गया पांग विगन ना पाया उसने की समझया बाग्दी सेवा करनी सामजी होनों की करदा है जदो उस भाग विच पहुंचदा है देखदा है कि बुटे पौदे फुल पतियां मुर्जाए पहन कमलाए पहन तो वेखदा त्यान मारदा है तो उस दी नजर एक चुगीदे पहन दिया जो एक सादू दी सी ओ समाध्धी विच लीन सी ते फिर उस समाध्धी विच जदो चलया जान्दा सी ते कई-कई मिहिन्यों समाध्धी विच रेंदा सी तो उस दा बाग सोक जान्दा सी फेर राजकुमार ने की किसा उस दी समाध्धी पांग करना करन्दी बजाए तो उसने की किता बाग वेच बाग दी सेवा करनी शुरू कर देती उसे वेच पानी पॉना शुरू कर देता ते जदो पानी पाया ते बाग हरा परा हो गया फिर जदो सादू ओंदा है समाध्धी खुल दी है तो बाग दी रोनक देखके बड़ा खोशुन दा है सादू ने एक द्रक्त थले कूग सुत्ता नौजवान देख्या सादू नो जक हो गया के इसे दी सेवा सदका बाग हरया परया है जद राज कुमार दी आख खुली ता कि मैं तेरी सेवा तो बेहद परसं हां इस बदले मैं तेरी कोई वी इच्छा पूरी कर सक्दा हां ओ अपनी मुह बोल के दस्से दो वारता राजकुमार ने ना नुकर कीती पर जद राजकुमार नू सादू ने आख्या के संकोच ना करे जो वी मंगेगा मुराद पूरी हो जावेगी तां राजकुमार ने अपनी विथ्या सुनाई ते अनारा नू व्या के लैजानदा इरादा दस्या। के ही होया है तो फेरो सादू राज कुमार को ले पौंच के कैंदे हन के तु अपनी इच्छा 10 राज मारता दसदा नी हां जी पहला अपनी इच्छा 10 दानी उसंकोच करदा है अपनी इच्छा दसन ते संकोच करदा है, चिजिकता है, ता फिर जिदो राज सादू उनन वारबार पोश्दिहन, ता हूँ अपनी इच्छा दस्दा है, अपने नाल वित्ती सारी वित्या, सारी कहानी सना दिन दा है, वि उसनल की की वित्ती मुराद पूरी हो जाएगी, इ अपना दस्दा है, कि मेरा की मकसद है, मेरा की तीचा है, कि मैं अनारा नू विया के लेके जाना है, सादू क्योंके बहुत प्रसंद सी, उसने नदी पार करके एक नारा दे बाग दा पता दस्या, ते के हा कि ओथे राजकुमारी अनारा तलाशी जा सक्दी है, सादू ने एक खिदो दिती ते केहा के इस नू उच्छालर नाल ओ खिदो दा पिछा करे जिस अनार दे बुटे थले एक खिदो जाके रुके उस बुटे दे सब तो वड़े अनार नू तोड लवे ते उस विचों शहजादी अनारा निकल आवेगी नाल ही सादू ने राज कमार नू चुकना कीता के अनार नू मैला विच जाके ही चीरे जे रास्ते विच एक काम कीता था उस तो अनारा दी सुन्दरता दी चाल नहीं चली जानी होन सादू बोखोत ज़्यादा परसन सी उसने नदी पार करके एक अनारा दे बागदा पता दस्या ते नाल ही खिदो खिदो पच्यो गेंद खिदो किस नू कहने दे है गेंद नू नाल ही एक गेंद देती के जेदों ही ये उच्छालेगा जिस बुट्टे को ले जाके तो ये थिस राक्तदा सब तो वट ड्र नार उसने तोड़ना है तो उस वेच ही अनारा शहजादी खोएगी नाल ही चुकना कबरदार कींद कि एस नू रस्ते वीच की तेनी खोलना इस नू अपने मेल वेच जाकी खोलना है कि वो क्यों खोलना मेल वेचे जाके के ना वो बहुत ज़्यादा सुंदरता है वाली है वो परी जे उस दी चाल उस दी खूब सूर्ती उस दी सुंदरता उस तो बरदाश्त नहीं होनी जे रस्ते वेची उसने अनार नू खोल लिया हांजी खुद्धो दाता पता लाग गया ना गेंद हांजी प्यारे बच्चे ओ ते चुकन्ना कीता हुश्यार कीता खबरदार करना किसे वी चितामनी देनी किसे वी बिपता वेचे पैसकदा है होन बिपता किसे मुश्कुल वेच पैसाकदा अगरोनी रस्ते वेच उस अनार नू चीर लिया राजकुमार ने सत बचन कैके सादू तो विदा लई ते नदी पार करके अनारा दे अदपुत बाग वेच पहुंच के खिदो उचाली ते उस दा पिछा करदा करदा उस भुटे कोल पहुंच गया जिते खुदो रूकी है राजकुमार ने सब तो वड़े नार नू तोड़िया ते कारदी रा फड़ लई जाद ओ अपने शाही बाग वेच आया तां उस दे मान वेच शंका जाग आई के जे अनार विचों शेह जादी ना निकली ताप अबिया भी मेने देनगी या नाले लोक मुखाल राउन गे हां जी जदों भी भिप्ता वारे मुश्कल वाले मसीबत वारे मसीबत वारे दस्या ता राजकुमार ने सत बचन कहता है राजकुमार सादुनू तो फिर विदा हो गया फिर अदबुद एक अनार दे अदबुद अनोखे अनोखे बाग वेच कि थे पहुंच गया अनोखे बाग वेच अनारां दे अनोखे बाग वेच पहुंच के जदों खिदों फड़ लेंदा राज कुमार ति रास्ते विच्छ जाई जान दो अब एचाना पहुत हां शंका एक चिंता कहलो जाँ शक कहलो शक पैदा हुंदा है अपनी शाही बाग वेचा के जे इस अनार विचो अनाराश है जादी ना निकली ता पाबिया उसनू तन ने देन गी या मेने मार नहीं उस ते व्यंग कसन गी या ते उस दा मखोल डाउन गी या क्यों ना अनार चीर के वेख लिया जावे फिर राजकुमार दे मांच सादू दा बचन याद आया उसने सोचया के बाग ता उस दे बापदा ही है इसलई एथे केडी मुसीबत पैसक दी है उसने रब अब दा नाम लेके अनार चीरिया ता चन चन कर दी लाल सुहे वेस वाली शहजादी परगट हो गई ओही गलव अपरी राजकुमार सुंदर शहजादी नूँ वेखन सार बेहोश हो गया अनारा ने राजकुमार दा सेर अपनी चोली च रख लिया ते उस दी होश परतन दा इंतजार करन लगी हां जी जदो हो बाग वेच पहुँच दा है ता फेरो अनार जदो चीर दा है राजकुमार ता बड़ी ही सुंदर शंशन कर दी राजकुमारी जदो से समने परगट हो गई दी है ता उसनू वेख के बेहोश हो जाना है उसनू सादू ने भी आख्या सी भी बहुत जदा सुंदर है ना बच्चेों कहा सी ना के इस दी चालते थों चली नी जानी ओही कारण हुद है के राजकुमार बेहोश हो जानता है एन उसे मोके मेला चो एक चीवरी पानी परन भाग विच आ गई ओ बड़ी चलाक सी सुंदर शहजादी नू वेखन सा उसन अंदाज्या लालया के राजकुमार तां सुपनिया दी राजकुमारी नू लेउंच काम्याब हो गया चीवरी ने शहजादी दे हुसं दी तारीफ कीती ते प्यार नाल आख्या के ओ फिकर ना करे में मेलना दी वफादार से भी कहां जद तक राजकुमार नू होश नहीं लड़ी उसनू सैरकरोंदी है शहजादी सुन्दर सी छिवरी दे नक्ष तां सुन्दर सान पर रंग दी सावली सी हुन जदो हो राजकुमार बेहोश हो जानतायं जो अनाराशजादी हुं दी है वसनू अपने चोली चल ले लें दी आ इन्हें की हुनताया के छिवरी आ ज मखूतों जदों देख दी है तो सोच दी आ कि राजकुमारता सफल हो गया अनारा नू व्योन लई ते जड़ी चिवरी हुन दी है रंग दी ता हुन दी है सावली पर नय नक्षोस दे सोने हुन दे है ता फिर अनारा शहजादी नू की कें दी है क्यों कब राए ना ओ मैला दी वफादार सेविका है उस दे मान वेच राणी बंदी लालसा जाग पई लाल चागया लालसा जाग उठना लाल चागया ओ शहजादी नू प्यास लगन ते खूत लै गई दोहा ने पानी वेच आपनिया सूरता वेखिया चिवरी ने शहजादी नू बेंती कीती के मैं तेरे कपड़े पैन के वेखना चोंदी हां के किन्नी को सुन्दर लगांगी राजकुमारी ने कहा के ओ निर्वस्तर नहीं रह सकदी चिवरी ने चाट कहा के ओ थोड़े समे लई उस दे साद्धा कपड़े पा लई राशय जादी रजामांद हो गई दोहा ने आप स्वेच पहरावा बदल लिया होन की कर दिया क्योंके चिवरी बहुत ज़्यादा चलाक हुंदी है जदो अनारा नूँ पैस लग दिया तो उसनू कित्थे लाय जान दिया खूते लाय जान दिया ते मान वेच उस दे केड़ी लालसा हुंदी है मान वेच रानी बन दी लालसा हुंदी है तो खूते ले जान दिया तो पानी वेच की वेख दिया दोनों अपनिया अपनिया सूर्ता देख दिया हां चीवरी शैजादी नू बेंती कर दी है कि मैं तेरे कपड़े थोड़ी देर पाला मां ता अनारा शैजादी की केंदी है निरवर्स तर मैं कपड़ें तो बिना नहीं रह सक दी ते फिर चीवरी उसनू अपने कपड़े पौन लई केंदी है ता शैजादी रजा मंद हो जाना मन जाना राजी हो जाना मन जाना जा राजी हो जाना ते दोहाने आप स्वेच अपना पहरावा अपने कपड़े बदल ले जाद उन्ना दुबारा खुद आके पानी च मुँँ वेख्यातना बड़ी च लाकी नाल चिवरी ने शैजादी नू तक्का दे दिता ओ जालदी ना राजुकुमार कोल पहुंच गई जाद राजुकुमार ने सुहे कपड़े चिवरी नू देख्या ता मान विच शंका आई के पहलना ता इच शम शम कर दी गोरी चिटी सी अचानक एक ही हो गया फिर उस दे मान विच वचार आया के शायद सादो महातमा दी गल ना मनन दा ये शराप होवे होन देखो जदो राजुकुमार नू होश हो दी है फिरो की देखदा है के पहलना ते है किन्नी शम शम कर दी सुन्दर सी हुने नू की हो गया फिरो दे मान चे भी होँदा है के शायद उसने सादो दी गल नहीं मननी ये उसनू शराप दे अभिशाप दे रूप वेच मिल्या है तनवाद प्यारे बच्चों मिल दे हाँ अगले पाग वेच एसे कहानी नाद